साथियों, अभी तक जो हमारी सिक्षा विवस्ता है, उसमें वाट टू थिंग, मैं बहुत जिम्मेवारी से बोल रहा हूँ, वाट टू थिंग पर फोकस रहा है, जबकि इस सिक्षा निती में हाउ टू थिंग उस पर बल दिया जा रहा है। यह मैं इसलिए कह रहा हूँ, कि आज जिस दोर में हम, और यह दोर ऐसा है, जहां इन्फरमेशन और कंटेंट की कोई कमी नहीं है, एक प्रकार से बाढ़ आई हुई है। हर प्रकार की जानकारी आपके मुबाइल फोन पर अवेलेबल है। जरूरी यह है कि कौन सी जानकारी हासिल करनी है, क्या पढ़ना है। इस बात को ध्यान में रखकर ही राश्ट्रिय सिक्षानिती में प्रयास किया गया है, कि जो पढ़ाई के लिए लंबा चौड़ा सिलिवस होता है, धेर सारी किताबे होती हैं, उसकी अनिवारियता को कम किया जाए। अब कोशिश ये हैं कि बच्चों को सीखने के लिए इंक्वाईरी बेश, डिसकवरी बेश, डिसकसन बेश और एनालिसिज बेश तरीकों पर जोड़ दिया जाए। इससे बच्चों में सीखने की ललग बढ़ेगी और उनके क्लास में उनका पार्टीशिपेशन भी बढ़ेगा। साथियों हर विद्यार्थी को स्टूडन को ये अवसर मिलना ही चाहिए कि वो अपने पैशन को फॉलो करें। वो अपनी सुविधाव और जरूरत के हिसाब से किसी डिग्री या कोई कोर्स को फॉलो कर सकें और अगर उसका मन करें तो वो छोड़ भी सकें। अक्सर ऐसा होता है कि कोई कोर्स करने के बाद स्टूडन जब जॉब के लिए जाता है तो उसे पता चलता है कि जो उसने पढ़ा है वो जॉब की रिक्वार्मेंट को पुरा नहीं करता है। कई स्टूडन को अलग-अलग वजहों के से बीच में ही कोर्स छोड़ कर जॉब करनी पड़ती हैं। ऐसे सभी स्टूडन्स की जरुवता का ख्याल रखते हुए मल्टीपल एंट्री एक्जिट का ऑप्शन दिया गया है। अब स्टूडन्स वापस अपने कोर्स से जूड़ कर अपनी जॉब रिक्वार्मेंट के हिसाब से जाना इफेक्टिव तरीके से पढ़ाई कर सकता है। लर्न कर सकता है। इसका एक और एस्पेक्ट है। जब स्टूडन्स को ये भी स्वतंत्रता होगी कि अगर वो कोई कोर्स बीच में छोड़ कर दूसरे कोर्स में प्रवेश लेना चाहे तो वो कर सकते हैं। इसके लिए वो पहले कोर्स से एक निश्चित समय तक ब्रेक ले सकते हैं और दूसरा कोर्स जॉइन कर सकते हैं। हाइर एजुकेशन को स्ट्रीम से मुक्त कर दें। मल्टिपल एंट्री और एग्जिट क्रेडिट बैंक के पीशे यही एक बहुत लंबे दूर की सोच के साथ हम आगे आए हैं। हम उस एरा की तरफ बढ़ रहे हैं जहां कोई व्यक्ति जीवन भर किसी एक प्रोफेशन में ही नहीं टिका रहेगा। बडलाव निश्चित हैं मान के चलिए और इसके लिए उसे निरंतर खुद को रिश्किल और अप्स्किल करते रहना ही होगा। National Education Policy राष्ट्रिय शिक्षानिती में इसका भी बारी की से ध्यान रखा गया है। I